सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार। Saral Sanskrit sugam Sanskrit में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम व्याकरण प्रश्नोत्तरी के बारहवें भाग में कारक से संबंधित तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं। देखिए, इससे पूर्व हम कारक से संबंधित तीस प्रश्न देख चुके हैं। समास, प्रत्यय, संधि और संज्ञा प्रकरण, इनसे संबंधित लगभग तीन सौ प्रश्नों को पूर्व में हम हल कर चुके हैं। तो अगर आपने पहले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के प्रश्नोत्तरी नाम की एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, जिससे आप पूर्व में अपलोडेड वीडियोस देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त प्रश्नोत्तरी की प्लेलिस्ट से आपको साहित्य प्रश्नोत्तरी से संबंधित भी लगभग 500 प्रश्न मिलेंगे, तो आप साहित्य से संबंधित प्रश्न भी वहां पर हल कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त 2nd grade, 1st grade के लिए अलग से प्लेलिस्ट चैनल पर बनाई गई हैं, तो अगर आप इनमें से किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी संबंधित प्लेलिस्ट से सिलेबस के अकॉर्डिंग वीडियोस देख सकते हैं। और अगर आप अपनी संस्कृत भाषा में पकड़ को मजबूत करना चाहते हैं तो बहुत सारे वीडियोस चैनल पर उपलब्ध हैं। सरल करने के लिए संस्कृत को बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको पढ़ाने का प्रयास किया है। तो अगर आप पहले से हमसे जुड़े हुए नहीं हैं तो आप चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको व्याकरण, काव्यशास्त्र, अलंकार, छंद, ट्रिक्स, लौकिक साहित्य, वैदिक साहित्य, संस्कृत साहित्य, बहुत सारी प्लेलिस्ट चैनल पर मिलेंगी। अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं तो उससे संबंधित भी पूर्व में भी बहुत सारे वीडियोस चैनल पर अपलोडेड हैं, तो आप पूर्व में अपलोडेड वीडियोस की मदद ले सकते हैं। आइए आज का ये वीडियो प्रारंभ करते हैं। आज का पहला और इस प्रश्नोत्तरी सीरीज का तीन सौ इकहत्तरवां प्रश्न है, करणे का विभक्ति। करण कारक में कौन सी विभक्ति होती है? प्रथमा, द्वितीया, तृतीया या फिर चतुर्थी? तो बहुत आसान सा प्रश्न है, कर्तृकरणयोस् तृतीया, करण में होती है तृतीया विभक्ति। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ बहत्तरवां प्रश्न है, करणम किम, करण क्या होता है? किस कारक की करण संज्ञा होती है? क्रिया सिद्धौ उपकारकम, क्रिया सिद्धौ प्रकृष्ट उपकारकम, क्रिया सिद्धौ इप्सितमः या फिर कोऽपि न। तो करण क्या होता है? किसी भी क्रिया की सिद्धि में जो प्रकृष्ट उपकारक होता है, सर्वाधिक उपकारक होता है, सर्वाधिक आवश्यकता होती है जिसकी किसी भी क्रिया को सिद्ध करने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण सहायक साधन जो होता है वो करण कहलाता है। तो यहाँ पर जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो।
तीन सौ तिहत्तरवां प्रश्न है, सहयुक्ते अप्रधाने अनेन सूत्रेण किम क्रियते? सहयुक्ते अप्रधाने सूत्र से क्या किया जाता है? करण संज्ञा, अप्रधान संज्ञा, तृतीया विभक्ति या फिर द्वितीया विभक्ति। तो सहयुक्ते अप्रधाने सूत्र ये विधान करता है कि सह के योग में जो कारक अप्रधान हो, जो अप्रधान हो उसमें तृतीया विभक्ति होती है। तो सह के योग में तृतीया विभक्ति का विधान इस सूत्र के द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, कारक से संबंधित सूत्र जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत ही बारीकी से ध्यान रखने की आवश्यकता है, क्योंकि इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं कि इस सूत्र से क्या किया जाता है। तो ये तो आप नॉर्मली आप समझ जाते हैं कि सहयुक्ते सह के योग में तृतीया विभक्ति होती है, लेकिन इसमें एक कंफ्यूजन आपको हो सकता है कि सहयुक्ते प्रधाने से पहले करण संज्ञा करते हैं और फिर करण होने के कारण तृतीया होती है, या डायरेक्ट ही ये सूत्र तृतीया का विधान करता है। तो इस तरह के बारीकी से आपको सूत्रों को पढ़ना है, सूत्रों को समझना है। अगर आप अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो आप संस्कृत व्याकरण की प्लेलिस्ट में कारकों को पढ़ सकते हैं। वहाँ पर सिद्धांत कौमुदी के अनुसार बहुत ही डिटेल में धीरे-धीरे हमने कारकों को पढ़ा है। तो अगर आप बिल्कुल कॉन्सेप्ट्स क्लियर करना चाहते हैं तो आप संस्कृत व्याकरण में से कारक से संबंधित वीडियोस की मदद ले सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। तीन सौ चौहत्तरवां प्रश्न है, जटाभितापसः इत्यत्र तृतीया विधायकम सूत्रम किम? जटाभितापसः ये जो वाक्य है इसमें तृतीया का विधान करने वाला सूत्र कौन सा है? कर्तृकरणयोस्तृतीया, हेतौ येनांग विकारः या फिर इत्थं भूत लक्षणे। तो जटाओं से तपस्वी प्रतीत होता है, इस प्रकार का अर्थ यहाँ पर होता है। तो इत्थम भूत लक्षणे ये सूत्र यहाँ पर प्रवृत्त हो जाता है, जो कहता है कि जो किसी को इस प्रकार का है ये प्रकट करे तो उसमें तृतीया विभक्ति होती है। तो इत्थम भूत लक्षणे यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ पिचहत्तरवां प्रश्न है, खालिस्तान काणम अस्य रिक्त स्थानस्य पूर्तिम कुरु। क्या सही पद आएगा यहाँ पर? अक्षणा काणम अस्य, अक्षी काणम अस्य, अक्षिभ्याम काणम अस्य या फिर अक्षिभ्यः काणम अस्य। तो जो सही पद होगा वो होगा अक्षी काणम अस्य। अब कैसे आप कहेंगे यहाँ पर तो तृतीया का पद आना चाहिए क्योंकि ये तो वेनांग विकारः सूत्र सूत्र प्रवृत्त हुआ है। तो देखिए, इसीलिए मैं आपको कह रही हूँ कि कारक जो प्रकरण है व्याकरण के अंतर्गत वो ऐसा है कि अगर आपने उसको अच्छे से पढ़ लिया तो एक तो आपका कारक का प्रश्न सही होगा, एक जो अशुद्धि संशोधन से संबंधित जो प्रश्न आएंगे वो आपके सही होंगे।
तीसरा, अगर आपको कहीं अनुवाद करना है तो वो आपका सही होगा। तो इसलिए कारक प्रकरण को आप बहुत बारीकी से पढ़िए कि कोई सूत्र क्या कहता है, ये आपको समझना बहुत ही आवश्यक है। जो येनांग विकारः सूत्र है वो स्पष्टतः ये विधान करता है कि जिस अंग में विकार हो और उस विकार के द्वारा किसी विकृत प्राणी को दिखाया जाए, वो विकार प्राणी की विशेषता बताए कि ये प्राणी अंधा है, इस तरीके से अगर प्राणी का विकार प्रकट हो तो वहाँ पर तो येनांग विकारः प्रकट हो जाता है, लेकिन उस अंग का स्वयं का विकार दिखाना हो वहाँ पर येनांग विकारः प्रवृत्त नहीं होता। तो यहाँ पर कह रहे हैं अस्य काणम अक्षी, इसकी आंख काणी है, तो आंख का विकार बता रहे हैं कि आंख काणी है, व्यक्ति को नहीं बता रहे कि अक्षणा काणः। अगर यूं बोलेंगे कि अक्षणा काणः, आंख से काना है, इस तरीके से अगर हम बोलेंगे तो उस व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं कि ये काना है, और कैसा काना है, आंख से काना है। तो यहाँ पर व्यक्ति का विकार ना बताकर, प्राणी का विकार प्रदर्शित ना करके अंग का विकार प्रदर्शित किया गया है, इसलिए इसमें येनांगः विकार सूत्र प्रवृत्त नहीं होता और यहाँ पर जो सही पद आता है वो है अक्षी। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तीन सौ छिहत्तरवां प्रश्न है, हेतौ सूत्रेण का विभक्ति विधीयते। हेतौ सूत्र के द्वारा किस विभक्ति का विधान किया जाता है? द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी या फिर षष्ठी। तो हेतौ सूत्र विधान करता है तृतीया विभक्ति का, तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर आ, सही हो जाए। अगला प्रश्न है, दिवसेन छात्रः अधीतः इत्यस्मिन् वाक्ये तृतीया विभक्ति केन सूत्रेण भवति। इस वाक्य में ये जो तृतीयांत पद दिखाई दे रहा है यहाँ पर दिवसेन, ये दिवसेन में तृतीया विभक्ति का विधान करने वाला सूत्र कौन सा है? कर्तरीकरणीयोस् तृतीया, अपवर्गे तृतीया, प्रकृत्यादिभ्य उपसंख्यानम या फिर हेतौ। तो इसमें जो तृतीया का विधान हुआ है वो हुआ है अपवर्गे तृतीया से, तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही हो जाएगा। अब अपवर्गे तृतीया जो सूत्र है ये विधान करता है कि अगर काल और अध्वनवाची शब्दों का प्रयोग हो और फल प्राप्ति भी हो जाए तो वहाँ पर तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि एक सूत्र है कालाध्वनो अत्यंत संयोगे, काल और अध्वनवाची मार्गवाची शब्दों का जब अत्यंत संयोग में प्रयोग हो तो वहाँ पर द्वितीय विभक्ति होती है। तो उसी का ये एक तरीके से आगे विस्तार है उसी सूत्र का कि काल और अध्वनवाची शब्दों का जब अत्यंत संयोग हो और साथ ही साथ अपवर्ग की प्राप्ति, फल की प्राप्ति भी हो जाए तो वहाँ पर तृतीया विभक्ति का प्रयोग होता है। तो दिवसेन छात्रः अधीतः, इस वाक्य का तात्पर्य ये है कि छात्र पूरे दिन भर पढ़ा और उसको समझ भी आ गया, उसको फल प्राप्ति भी हो गई। तो अपवर्गीय तृतीया से तृतीया विभक्ति का प्रयोग यहाँ पर किया गया है। तीन सौ अठहत्तरवां प्रश्न है, दंडेन घटः इत्यस्मिन् वाक्ये तृतीया विभक्ति केन सूत्रेण प्रवृत्ता। इस वाक्य में तृतीया विभक्ति का विधान किस सूत्र से किया गया है? कर्तरीकरणयोस्तृतीया, अपवर्गे तृतीया, प्रकृत्यादिभ्यः उपसंख्यानम या फिर हेतौ। तो दंड से घट इस अर्थ में जो हेतु होता है उसमें भी तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर तृतीया का विधान करने वाला सूत्र है हेतौ। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ उनासीवा प्रश्न है, पुत्र पिता के साथ गया इत्यत्र तृतीया विभक्ति कस्मिन् पदे भवेत्। तृतीया विभक्ति किस पद में होगी? तो आपको वाक्य को अच्छे से पढ़ना है, समझना है कि इसमें अप्रधान कौन है, क्योंकि जो अप्रधान है उसी में सह के योग में तृतीया विभक्ति का विधान किया जाएगा। तो देखिए वाक्य है पुत्र पिता के साथ गया, तो पुत्र गया ये एक वाक्य है और फिर ऊपर से जोड़ा गया किसके साथ गया, तो पिता के साथ गया। तो प्रधान कौन है? पुत्र है, और अप्रधान कौन है? पिता है। तो तृतीय विभक्ति का प्रयोग कहाँ पर किया जाएगा? पिता शब्द में किया जाएगा। पुत्रः पित्रा सह अगच्छत, इस प्रकार का वाक्य यहाँ पर बनेगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। तीन सौ अस्सीवा प्रश्न है, शशिना सह याति कौमुदी इत्यत्र अप्रधान कारकम किम। यहाँ पर अप्रधान कारक क्या है? शशिना सह कौमुदी या फिर याति। तो यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है स्पष्टतः कि शशि जो पद है ये इसमें तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तृतीयांत का पद है शशिना, तो अप्रधान कारक कौन हो जाएगा? अप्रधान कारक हो जाएगा शशिना। और किसके योग में तृतीया विभक्ति हुई है? सह के योग में। याति जो है ये क्रियापद है और कौमुदी ये प्रधान कारक है, इस कारण इसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तो कौमुदी में प्रथमा है, याति क्रियापद है, सह अव्यय पद है और शशिना अप्रधान कारक है, इसलिए इसमें तृतीया का प्रयोग हुआ है। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ इक्यासीवा प्रश्न है, गोत्रेण गार्ग्यः इत्यत्र तृतीया विधायकम सूत्रम किम। गोत्र से गार्ग्य है, इस वाक्य में तृतीया का विधान करने वाला सूत्र कौन सा है? इत्थम इत्थम भूत लक्षणे प्रकृत्यादिभ्यः उपसंख्यानम हेतौ या फिर कर्तरीकरणयोस् तृतीया। तो यहाँ पर जो तृतीया का विधान करने वाला सूत्र है वो है प्रकृत्यादिभ्यः उपसंख्यानम। प्रकृति, गोत्र, सम इत्यादि शब्दों के साथ इनके योग में तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। ये एक वार्तिक है जो ये विधान करता है। तो प्रकृति आदि शब्दों में गोत्र शब्द का भी समावेश किया जाता है, इसलिए गोत्र यहाँ पर प्रयुक्त हुआ है तो इसमें तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तो ये वार्तिक भी आपको ध्यान रखना है। जैसे इसका जो प्रसिद्ध उदाहरण है, कई बार वो भी पूछ लिया जाता है, प्रकृत्या चारु, प्रकृति से चारु।
तो यहाँ पर भी जो तृतीयांत है वो किससे हुआ है? प्रकृत्यादिभ्यः उपसंख्यानम सूत्र से। तो ये आपको ध्यान रखना है। तीन सौ बयासीवा प्रश्न है, खालिस्थान कुणिः उपयुक्त पदेन रिक्त स्थानस्य पूर्तिं कुरु। क्या उपयुक्त पद आएगा? पाणी कुणी, पृष्ठेन कुणी, पाणिना कुणी या फिर पाणिना कुणी। तो जो सही पद होगा वो होगा पाणिना कुणी। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। जो पाणी है उसका तृतीयांत का पद इस प्रकार से पाणिना बनता है और पाणी हाथ से लूला है, इस प्रकार के अर्थ में उसके हाथ में विकार है और वो विकृत है हाथ में विकार के कारण। तो यहाँ पर येनांग विकारः सूत्र प्रवृत्त होता है और पाणी का तृतीयांत का पद होता है पाणिना। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ तिरासीवा प्रश्न है, रामेण बाणेन हतो बाली इत्यस्मिन् वाक्ये करणम किम। अब देखिए इस वाक्य में दो पदों में आपको तृतीया विभक्ति दिखाई दे रही है, बाणेन में और रामेण में। तो इनमें से करण कौन सा है? इसमें दोनों ही पदों में कर्तृकरणियों तृतीया से तृतीया विभक्ति का विधान हुआ है, लेकिन प्रश्न ये नहीं है कि किस विभक्ति किस सूत्र से विधान हुआ है, प्रश्न ये है कि इन दोनों में से करण कौन सा है। तो करण क्या होता है? जो प्रकृष्ट उपकारक होता है, जिसकी सहायता से काम किया जाता है। तो बाण की सहायता से बाली को राम ने मारा, जो बाली है वो राम के द्वारा बाण से मारा गया। तो प्रकृष्ट उपकारक कौन है यहाँ पर? बाण है। तो बाण की करण संज्ञा यहाँ पर हुई है। तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ चौरासीवा प्रश्न है, ध्रुवम अपाये अपादानम सूत्रे अपाये पदस्य अर्थम अस्ति। इस सूत्र में अपाये पद का क्या अर्थ है? आपत्ति, हानि, आघात या फिर विश्लेषः। तो अपाये पद का तात्पर्य होता है विश्लेषः, अलग होने में जो ध्रुव होता है उसकी अपादान संज्ञा होती है। अलग होने की क्रिया में जो ध्रुव है जिससे अलग हुआ जाता है उसकी अपादान संज्ञा होती है। तो अपाय पद का तात्पर्य है विश्लेषः। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ पिचासीवा प्रश्न है, वारणार्थानाम ईप्सितः सूत्रानुसारेण यवानाम गाम वारयति क्षेत्रे इत्यत्र रेखांकित पदस्थाने शुद्ध पदम स्यात्। एक सूत्र है वारणार्थानाम ईप्सितः, जो ईप्सित होता है वारण अर्थ की धातुओं का प्रयोग होने पर उसमें पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, ये सूत्र ये कहता है। तो यहाँ पर पूछ रहे हैं कि यवानाम के स्थान पर कौन सा पद यहाँ पर प्रयुक्त होगा, यवई, यवेभ्यः, यवान या फिर यवेषु। तो जो उपयुक्त पद होगा, पंचम्यंत पद होगा, वो होगा यवेभ्यः। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ छियासीवा प्रश्न है, कर्मणा यमभिप्रैति स खाली स्थान रिक्त स्थानस्य पूर्तिं कुरु। संप्रदानम, अपादानम, अधिकरणम या फिर कर्म। तो कर्म के द्वारा जिसको चाहता है उसकी क्या संज्ञा होती है? उसकी होती है संप्रदान संज्ञा। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ सत्तासीवा प्रश्न है, क्रियया यम अभिप्रैति सो अपि खाली स्थान रिक्त स्थानस्य पूर्तिं कुरु। क्रिया के द्वारा जिसको चाहता है, जिसको खुश करना चाहता है, जिसको प्रसन्न करना चाहता है, उसकी भी कौन सी संज्ञा होती है? कर्म, संप्रदान, अपादान या फिर अधिकरण। तो उसकी होती है, उसकी भी संप्रदान संज्ञा होती है। इसका एक प्रसिद्ध उदाहरण है पत्ये शेते, पति को खुश करने के लिए सोती है। इसमें जो सोने की क्रिया है वो पति के लिए की जा रही है, उसको प्रसन्न करने के लिए की जा रही है। तो यहाँ पर पति पद में संप्रदान कारक हो जाता है और संप्रदान होने के कारण चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग यहाँ पर होता है। तो कर्मणा यम अभिप्रेति सो संप्रदानम और क्रियया यम अभिप्रेति सो अपि संप्रदानम। तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ अट्ठासीवा प्रश्न है, रुच्यर्थानाम प्रियमाणः सूत्रेण किम विधीयते? रुच्यर्थानाम प्रियमाणः, इस सूत्र से क्या विधान किया जाता है? चतुर्थी विभक्ति का विधान, पंचमी विभक्ति का विधान, संप्रदान संज्ञा या फिर अपादान संज्ञा। तो रुच्यर्थानाम प्रियमाणः सूत्र ये कहता है कि रुचि अर्थक धातुओं का प्रयोग होने पर जो प्रियमाण है, जिसको रुचिकर लगे, उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाती है। तो ये सूत्र क्या करता है? संप्रदान संज्ञा का विधान करता है और संप्रदान होने के कारण फिर उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग संप्रदाने चतुर्थी से हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि प्रियमाण में चतुर्थी विभक्ति का विधान ये सूत्र करता है या फिर संप्रदान संज्ञा का विधान करता है। तो बारीकी से आपको सूत्रों को पढ़ना आवश्यक है, तभी आप इस प्रकार के प्रश्न हल कर पाएंगे। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, विप्राय गाम ददाति, अत्र विप्राय पदस्य का संज्ञा, विप्र के लिए गाय देता है। तो देने की क्रिया के द्वारा किसको खुश कर रहा है? विप्र को। तो जिसको खुश करता है, कर्मणा यमभिप्रैति सो अपि संप्रदानम। तो विप्राय पद की कौन सी संज्ञा यहाँ पर हुई है? संप्रदान संज्ञा। और संप्रदान संज्ञा होने के कारण ही चतुर्थी विभक्ति यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ नब्बेवा प्रश्न है, हरिये रोचते भक्ति इत्यत्र प्रियमाणः कः? यहाँ पर प्रियमाण कौन है, किसको प्रसन्न किया जा रहा है, किसके लिए रुचिकर है? हरिये रोचते भक्ति, इसमें अगर भक्त हम लिख दें कि भक्तः हरिये रोचते भक्ति, तो भक्तः प्रियमाण है, हरि प्रियमाण है, भक्ति प्रियमाण है या फिर रोचते प्रियमाण है। तो जो भक्त है वो भक्ति के द्वारा हरि को प्रसन्न करना चाहता है, तो यहाँ पर प्रियमाण कौन हो जाएगा? हरि हो जाएगा। इसीलिए हरि की संप्रदान संज्ञा होकर हरि में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है और हरि ये पद बना है। तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ इक्यानवेवा प्रश्न है, खाली स्थान अभिक्रुध्यति उपयुक्त पदेन रिक्त स्थानस्य पूर्तिं कुरु। क्या उपयुक्त पद आएगा यहाँ पर? हरिये अभिक्रुध्यति, हरिणा अभिक्रुध्यति, हरिम अभिक्रुध्यति या फिर हरे अभिक्रुध्यति। तो जो सही पद यहाँ पर प्रयुक्त होगा वो होगा हरिम, द्वितीयांत पद यहाँ पर प्रयुक्त होगा। अब आप कहेंगे कि यहाँ पर तो क्रुध धातु का प्रयोग है, तो क्रुध होने के कारण यहाँ पर तो चतुर्थी आनी चाहिए, लेकिन एक सूत्र और प्रवृत्त हो जाता है यहाँ पर, क्रुध द्रुयो उपसृष्टयो कर्मः, कि क्रुध और द्रुह इन धातुओं से पूर्व अगर उपसर्ग का प्रयोग हो तो कर्म संज्ञा हो जाती है, और कर्म संज्ञा होने के कारण अब यहाँ पर क्रुध से पूर्व अभी उपसर्ग का प्रयोग किया गया है, इसलिए इसका जो आधार है उसकी कर्म संज्ञा हो गई है। तो जिसके प्रति क्रोध है उसकी कर्म संज्ञा हो गई है और कर्म संज्ञा होने के कारण द्वितीयांत पद यहाँ पर प्रयुक्त होगा। तो उपयुक्त पद जो होगा वो होगा हरिम। तो इस तरीके से बारीकी से आपको शब्दों को देखना है, पदों को देखना है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तीन सौ बानवेवा प्रश्न है, विनोदः खाली स्थान असूयति, विनोद मुझसे असूया करता है, इत्यत्र उपयुक्त पदम किम स्यात्। यहाँ पर उपयुक्त पद क्या होगा? माम, मया, मह्यम या फिर मत। तो जो उपयुक्त पद होगा वो होगा मह्यम, क्योंकि अहम पद के जब रूप चलते हैं तो चतुर्थ्यंत पद जो बनता है एक वचन में वो बनता है मह्यम। और असूय का यहाँ पर प्रयोग किया गया है तो क्रुध, दुय, असूय इनका, इनके अर्थ वाली धातुओं का या इन धातुओं का जब प्रयोग किया जाता है तो जिसके प्रति क्रोध होता है उसकी संप्रदान संज्ञा होकर चतुर्थी का प्रयोग किया जाता है, तो चतुर्थ्यंत मह्यम पद यहाँ पर प्रयुक्त हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भक्ताय धारयति मोक्षम हरि, अस्मिन् वाक्ये उत्तम ऋणः कः। इस वाक्य में उत्तम ऋण कौन है? तो धारेरुत्तम ऋणः एक सूत्र है जो ये विधान करता है कि द्विधारिणी धातु का प्रयोग होने पर जो उत्तम ऋण हो, जिसने ऋण दिया हो वो उत्तम ऋण कहलाता है, तो उसकी क्या हो जाती है? संप्रदान संज्ञा हो जाती है। तो भक्ताय धारयति मोक्षम हरि, भक्त के लिए मोक्ष हरि मोक्ष को धारण करते हैं। देखिए, भक्त अपनी भक्ति करते हैं और भक्ति के द्वारा हरि पर मोक्ष, हरि पर ऋण हो जाता है। तो जो उत्तम ऋण कौन है, ऋण देने वाला कौन है, ऋण कौन चढ़ाता है? भक्त चढ़ाता है हरि पर अपनी भक्ति के द्वारा। तो यहाँ पर उत्तम ऋण कौन है? भक्त है। इसीलिए इसकी संप्रदान संज्ञा हुई है और इसीलिए इसमें चतुर्थी का प्रयोग हुआ है। तो अगर आपको इतना कॉन्सेप्ट भी नहीं पता तो आपको ये तो पता होना ही चाहिए कि जो उत्तम ऋण होता है उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो वाक्य को आप देखिए, कौन से पद में चतुर्थी का प्रयोग है? भक्त पद में। भक्ताय जो है ये चतुर्थी का पद है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यशसे काव्यम रेखांकिते पदे का विभक्ति। कौन सी विभक्ति है यशसे पद में? प्रथमा, द्वितीया, तृतीया या फिर षष्ठी। तो यहाँ पर यश के लिए काव्य, इस अर्थ में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया है, तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ पिचानवेवा प्रश्न है, यूपाय दारू इत्यत्र चतुर्थी विधायकम सूत्रम किम? यूप के लिए दारू, इस अर्थ में चतुर्थी का विधायक सूत्र कौन सा है? स्पृहे इप्सितः, तादर्थ्ये चतुर्थी वाच्या, धारेरुत्तम ऋणः या फिर चतुर्थी संप्रदाने। तो यूपाय दारू तादर्थ्य के लिए यहाँ पर चतुर्थी का प्रयोग किया गया है, तो जो विधान करने वाला सूत्र है वो है तादर्थ्ये चतुर्थी वाच्या, उसके लिए ये है। यूप के लिए दारू, खूंटे के लिए लकड़ी, तो तादर्थ्य हो जाएगा और इसी कारण यहाँ पर ये सूत्र विधान करेगा। इसी प्रकार यशसे काव्यम, यश के लिए काव्य तादर्थ्य है, तो इसमें भी चतुर्थी का प्रयोग तादर्थ्य चतुर्थी वाच्य से किया गया है। तीन सौ छियानवेवा सूत्र है, नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वसट योगाच्च सूत्रेण का विभक्ति विधीयते। नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम और वषट, इनके योग में कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है? इस सूत्र से किस विभक्ति का विधान किया गया है? तृतीया, द्वितीया, चतुर्थी या फिर सप्तमी। तो नमः स्वस्ति के योग में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ सत्तानवेवा प्रश्न है, भक्तः नमस्करोति खालिस्तान नमस्करोति रिक्त स्थानस्य पूर्तिम कुरु। तो खालिस्तान में क्या पद आएगा? ईश्वरम, ईश्वराय, ईश्वरेभ्यः या फिर ईश्वरस्य। तो देखिए यहाँ पर क्या पद प्रयुक्त है? नमस्करोति। नमः यहाँ पर हालांकि प्रयुक्त हुआ है, लेकिन इसके साथ क्रियापद भी है। क्रियापद क्या है? करोति। तो यहाँ पर पूरा जो पद है वो क्या है? नमस्करोति। तो यहाँ पर चतुर्थी का प्रयोग नहीं होगा, अपितु यहाँ पर कर्म ही होकर द्वितीयांत पद प्रयुक्त हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर नमः पद के साथ कोई क्रिया पद प्रयुक्त हो जाए तो वहां पर चतुर्थी का प्रयोग नहीं होता, अपितु अपितु कर्म होकर द्वितीयांत का ही प्रयोग होता है। तो सही जो ऑप्शन यहाँ पर होगा वो होगा ईश्वरम। भक्तः ईश्वरम नमस्करोति, भक्त ईश्वर को नमस्कार करता है। अगला प्रश्न है, स्पृह्यते प्रयोगे इष्टः का संज्ञा भवति। स्पृह अर्थक धातु का प्रयोग होने पर, स्पृह का प्रयोग होने पर जो इष्ट होता है उसकी क्या संज्ञा होती है? संप्रदान संज्ञा, अपादान संज्ञा, अधिकरण संज्ञा या फिर कर्म संज्ञा। तो स्पृह स्पृहे ईप्सितः सूत्र ये विधान करता है कि स्पृह का प्रयोग होने पर जो ईप्सित होता है उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा। तीन सौ निन्यानवेवा प्रश्न है, पर्याप्ति अर्थक अलम पद योगे का विभक्ति भवति। पर्याप्ति अर्थक अलम पद का योग होने पर कौन सी विभक्ति होती है? तृतीया, चतुर्थी, द्वितीया या फिर षष्ठी। तो जहां पर भी अलम पद का योग हो और वो अलम पद पर्याप्ति का अर्थ दे, वहां पर चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे दैत्येभ्यः हरि अलम, दैत्यों के लिए हरि ही पर्याप्त है। तो अलम जो है पर्याप्त का अर्थ दे रहा है, इसलिए दैत्य पद में यहाँ पर चतुर्थी का प्रयोग किया जाएगा। और आज का अंतिम और चार सौवां प्रश्न है, निषेधार्थक अलम पद योगे का विभक्ति भवति। निषेधार्थक अलम पद का योग जब होता है तो कौन सी विभक्ति होती है? तृतीया, चतुर्थी, द्वितीया या फिर षष्ठी। तो अगर अलम पद का योग हो और वो अलम पद निषेध का अर्थ दे, मना करने का अर्थ दे, तो वहां पर तृतीया विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे अलम विवादेन, विवाद मत करो, विवाद का निषेध है इस अर्थ में। अलम भाषणेन, अब भाषण मत दो, तो जहां पर निषेधार्थक अर्थ हो अलम का वहां पर तृतीया का प्रयोग होता है, और जहां पर पर्याप्ति अर्थक अर्थ हो वहां पर चतुर्थी का प्रयोग होता है। तो ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो ये कारक से संबंधित तीस महत्वपूर्ण प्रश्न हमने इस वीडियो में देखे हैं। ये जो तीस प्रश्न हैं ये एक तरीके से आपका रिवीजन है पूरा कारक से संबंधित, और मैं पूरी कोशिश भी करती हूँ कि विषय आपके लिए प्रश्न में स्पष्ट भी कर दूँ। हालांकि इस तरीके से करने से वीडियो थोड़े बड़े भी हो रहे हैं, जितना समय लगना चाहिए उससे ज़्यादा लग रहा है, लेकिन मेरा ये पूरा प्रयास है कि जब आप ये वीडियो देखें तो जिस भी सूत्र से संबंधित, जिस भी विषय से संबंधित हम प्रश्न देखें वो विषय आपका क्लियर हो जाए। तो आशा है इस प्रकार का ये जो वीडियो है ये आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा, आपकी सहायता करेगा। तो इसी आशा के साथ इस वीडियो को अब यहीं पे समाप्त करते हैं। लेकिन जाने से पहले अगर आपको ये पसंद आया है तो आप इसे लाइक कर दें, अपने मित्रों के साथ इसे अधिक से अधिक शेयर कर दें और अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में जो घंटी का निशान है उसे भी दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।